सब्सक्राइब करिए Pandey ji Technical चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप एक U P polytechnic first semester के स्टूडेंट हैं एंड प्रिपरेशन कर रहे हैं U P polytechnic first semester examination के लिए, तो आज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। आपको पता चलने वाला है अनुप्रयुक्त रसायन यानी कि अप्लाइड chemistry के model paper के बारे में कि किस तरीके से उसमें जो है model paper पूछता है न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग। ठीक है दोस्त, तो इसमें जो सबसे पहला जो है वो इन्फॉर्मेशन कुछ कह रहा है कि सभी प्रश्न हल कीजिए, सभी प्रश्नों के अंक उसके मतलब अंक समान हैं। ठीक है, सभी प्रश्नों में मतलब दस दस अंक दिए गए हैं। इसमें पहला जो प्रश्न कह रहा है उसमें कोई दस भाग हल कीजिए, यानी कि इसमें यहाँ पे आपको यहाँ पे कुल बारह मतलब खंड दिया गया है जिसमें आपको केवल दस ही भाग करने हैं इसके। ठीक है, तो और ये बहुविकल्पीय एंड एक नंबर एक लाइन के क्वेश्चन हैं इसके आंसर, मतलब एक लाइन में या फिर कुछ बहुविकल्पीय क्वेश्चन दिए गए हैं उन्हें आपको करना है। इसमें किन्हीं दस क्वेश्चंस को ही करना है इसमें। ठीक है, और उसके बाद से अगर आप दस क्वेश्चन को करते हैं तो प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर दिया जाएगा, यानी कि दस नंबर पहले क्वेश्चन से आपको मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे कि ten into one equal to ten. ठीक है, तो यहाँ पे प्रत्येक क्वेश्चन पे आपको एक नंबर पड़ा। ठीक है, अब जो दूसरा क्वेश्चन है वो कुछ इस तरीके से है कि निम्न में कोई पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, और ये जो क्वेश्चन है वो दो से तीन लाइन में आप लिख सकते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ डिस्क्रिप्शन नहीं देना है क्योंकि इसमें जो प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो पांच पांच क्वेश्चन करना है और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको दो नंबर दिया जाएगा। तो दो नंबर के लिए आप ज़्यादा अगर लिखते हैं तो ये कुछ ज़्यादा मतलब सही बात नहीं होगी, इसलिए आप दो से तीन लाइन ही लिखें। ठीक है, इसमें पहला क्वेश्चन क्या रहा है कि हुंड के नियम का उल्लेख कीजिए, एक उदाहरण देकर इसे स्पष्ट कीजिए। यानी कि हुंड का नियम क्या है उसे लिख देना है और एक उदाहरण देकर उसे स्पष्ट करना है। ठीक है, एंड उसके बाद से आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि उसके बाद से ये सात क्वेश्चन है कुल, उसमें आपको पांच क्वेश्चन करने हैं, यानी कि दो क्वेश्चन आपके अगर नहीं भी आते हैं और मतलब कोई भी पांच क्वेश्चन इसमें कर देने हैं। ठीक है, और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए दो अंक दिए गए हैं। जिसमें दूसरा क्वेश्चन है कि ईंधन के कैलोरी मान पर एक टिप्पणी लिखिए। ठीक है, तो थोड़ा बहुत इसमें भी लिख देना है और बहुत सारे क्वेश्चन हैं मतलब, तो अगर आप ये देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, क्योंकि अगर सभी क्वेश्चंस को मैं पढ़ता जाऊँगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं तीसरे क्वेश्चन की। तो तीसरा क्वेश्चन भी में तीन क्वेश्चन है जिसमें कोई दो खंड कीजिए लिखा है। ठीक है, और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच नंबर दिया जाएगा, यानी कि तीसरा क्वेश्चन भी आपको दस नंबर का हो गया। जिसमें पहला क्वेश्चन है कि बोर के परमाणु मॉडल का वर्णन कीजिए तथा इसकी सीमाएं भी लिखिए। तो बोर का परमाणु मॉडल आपको वर्णन कर देना है और इसकी सीमाएं क्या क्या हैं वो भी लिख देना है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जल गैस क्या है, यानी कि वाटर गैस क्या है, जल गैस का निर्माण किस प्रकार किया जाता है तथा इसके उपयोग लिखिए, ठीक है। और इसका दूसरा भाग जो है वो कह रहा है कि बी ओ डी यानी कि biological oxygen demand and C O D chemical oxygen demand में विभेद कीजिए, ठीक है। तो जो टेबल बना के मैंने बताया था उस तरीके से आपको कर देना है, ठीक है। और जो तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है, इलेक्ट्रोड विभव की गणना के लिए नर्स्ट समीकरण कीजिए। और इसका दूसरा खंड कह रहा है कि नायलॉन सिक्स सिक्स पर टिप्पणी कीजिए। यानी कि इन तीनों क्वेश्चन में आपको केवल दो क्वेश्चन करने हैं कोई भी, ठीक है। एंड उसके बाद से बात कर लेते हैं चौथे क्वेश्चन की। तो इसमें भी आपको दो क्वेश्चन करने हैं और तीन क्वेश्चन दिया गया है और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ओवरऑल ये पेपर है आपका मॉडल पेपर है। एंड पांचवा जो लास्ट क्वेश्चन कह रहा है जिसमें पांचों क्वेश्चन आपको करने हैं और पांचवें क्वेश्चन में जो तीन भाग है उन तीनों भागों में केवल दो भागों को करना है, ठीक है। जिसमें एक भाग में आई यू पी ए सी नाम लिखना है यौगिकों के, एंड दूसरा जो भाग है उसमें पानी पानी पीने के पानी में टी डी एस क्या होता है, ठीक है, वो बताना है। और दूसरा जो इसका भाग कह रहा है कि जल की कठोरता के कारणों का उल्लेख कीजिए। एंड जो तीसरा भाग कह रहा है वो कह रहा है कि उसमें दो भाग बट गए हैं, अ और ब। उसमें अ कह रहा है कि अक्रिस्टलीय ठोस तथा क्रिस्टलीय ठोस से आप क्या समझते हैं, तो आ, इस आपको इसका विस्तृत विवरण देना होगा क्योंकि ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है। एंड इसका ब वाला पार्ट कह रहा है कि बैकेलाइट तथा अकार्बनिक बहुलकों पर टिप्पणी लिखिए, तो इसमें आपको बैकेलाइट एंड अकार्बनिक यौगिकों पर टिप्पणी लिख देना है। तो दोस्तों फाइनली ये है आपका मॉडल पेपर और इस तरीके से आप मॉडल पेपर को देख के और तैयारी कर सकते हैं एंड इससे आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किस तरीके से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनते हैं। एंड chemistry पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा क्योंकि chemistry का पेपर जो है थोड़ा टफ आता है, इसलिए अधिक से अधिक chemistry को पढ़िएगा। Chemistry, E D and technical drawing and math जो है, मैथ में आपका ज़्यादा नंबर मिल जाता है अगर अच्छे तरीके से आप पेपर करते हैं तो, ठीक है दोस्त। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल का आइकन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। एंड दोस्तों अगर वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो शेयर भी कर दीजिए एंड चैनल को सपोर्ट बिल्कुल कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।